और चलिए बुलेटिन की शुरुआत इस वक्त आ रही बड़ी खबर के साथ कर रहे हैं, जो कि re polling यानी कि पुनर्मतदान से जुड़ी हुई है। दरअसल एक बूथ पर आज पुनर्मतदान हुआ और उसका समय समाप्त हो गया है। Bhind में अटेर विधानसभा के किशुपुरा बूथ पर दरअसल मतदान करवाया गया, क्योंकि जिस दिन मतदान था 17 तारीख को, उस दिन बूथ कैप्चरिंग का आरोप लगा था। उसके बाद प्रशासन ने फैसला लिया और चुनाव आयोग ने यहां पर दोबारा से आज पुनर्मतदान करवाया है। बता दें कि सुबह 7 बजे से यह मतदान शुरू हुआ था और अब से कुछ देर पहले तक यानी कि शाम 6 बजे तक मतदान होना था। बता दें कि अब अंदर जितने लोग मौजूद हैं, अगर मतदान के लिए कुछ लोग इस बूथ पर पहुंचे हुए हैं तो अब वही लोग मतदान कर पाएंगे। अब आखिरी के 1 मिनट बचे हुए हैं। आपको बता दें कि सुबह 7 बजे से लेकर के शाम 6 बजे तक मतदान होना था, पुनर्मतदान हो रहा है और 5 बजे तक के आंकड़े सामने आए हैं, जब उसके मुताबिक 46.5% वोटिंग हुई है। बता दें कि 17 नवंबर को इस सीट पर 89% मतदान हुआ था, लेकिन बूथ कैप्चरिंग का आरोप लगा था। इस बूथ पर 1223 वोटर्स हैं। बूथ कैप्चरिंग की वजह से अब दोबारा मतदान कराया गया है। अटेर सीट से मंत्री अरविंद सिंह भदौरिया BJP के प्रत्याशी हैं, तो वहीं congress प्रत्याशी हेमंत कटारे मैदान में है और उन्हीं से अरविंद भदौरिया का मुकाबला है। लेकिन इस बूथ पर लगातार विवाद की स्थिति और Bhind की अटेर विधानसभा सीट पर लगातार आरोप प्रत्यारोप का दौर दोनों प्रत्याशियों के बीच जारी रहा। हेमंत कटारे ने देखिए कई बार जो है यहां पर मंत्री अरविंद सिंह भदौरिया के खिलाफ लिखित में भी शिकायत दर्ज कराई थी, लेकिन खास तौर पर इस बूथ पर अब ये re polling हो रही है और यहां से जो समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं उन्होंने re polling को लेकर के सवाल भी खड़े किए और उन्होंने इस पर आपत्ति दर्ज कराई है। और सहयोगी विनोद शर्मा इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ सीधा लाइव जुड़ रहे हैं। विनोद, देखिए उस बूथ पर क्या स्थिति, क्योंकि पिछली बार जब 17 तारीख को चुनाव हुआ तो 89% यहां पर वोट पड़े थे, आज भी वैसी स्थिति दिख रही है क्या?
देखिए, ऐसा नहीं है कि आज वैसी स्थिति बनी हो। आज बहुत कम मतदान हुआ है। इस पूरे आज के दिन के मतदान की बात करें तो 1223 वोटरों की संख्या थी, उसमें से आधे लोगों ने भी वोट नहीं डाले और ये बताया गया है कि 46.5% ही मतदान हुआ है। तो आप सोच सकते हैं कि इतना कम मतदान होने के पीछे का जो कारण है वो यही है कि इस पर बूथ कैप्चरिंग की शिकायत जो की गई थी पिछली बार, वो काफी हद तक अब सही मानी जा रही है। क्योंकि शिकायत में यह भी बताया गया था कि जो मतदाता यहाँ नहीं रह रहे उनके भी वोट डाल दिए गए। कई बार कई ऐसे मत भी डाले गए जो लोग अपना मत खुद से डालना चाहते थे लेकिन उनके किसी और ने वोट डाल दिए। तो ये जो आज का मतदान हुआ है ये सही मतदान हुआ है और जितने मतदाता वहां मौजूद थे, मतदान केंद्र पर मत देने गए थे, उन्होंने ही ये वोट प्रतिशत किया है। इसके पीछे की वजह ये भी बताई जा रही है कि जो 1223 वोट रहे हैं उसमें कई मतदाता तो ऐसे हैं जो गांव में उस दिन भी नहीं थे और आज भी नहीं है। तो यही वजह रही कि उनके वोट डाल दिए गए और उसके बाद इस सारी घटनाक्रम पर चुनाव आयोग ने संज्ञान लिया और re polling के आदेश जारी किए गए थे। लेकिन फिर भी लोगों को ये समझना चाहिए कि जब किसी पोलिंग बूथ पर re polling हो रहा है तो लोगों को इतना समय मिल गया कि वो अपने मतदान केंद्र पर जाते और वोट डालते। अगर कोई बाहर भी नौकरी करता है, काम भी करता है, तो उसके पास भी पर्याप्त 2 दिन का समय था, लेकिन लोगों ने इसमें रुचि नहीं दिखाई और यही वजह है कि आज का ये मतदान किशुपुरा का केवल 46.5% तक ही सिमट कर रह गया।
ठीक है, लेकिन विनोद, अगर इस पूरे विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो वहां की स्थिति क्या नजर आई थी 17 तारीख को, और आरोप प्रत्यारोप का भी दौर देखिए लगातार जारी था और congress प्रत्याशी तो लगातार लिखित में कई बार शिकायत दर्ज करा चुके हैं। यहां का मुकाबला कैसा देख रहे हैं आप?
देखिए, मैं बता दूं, ये जो अटेर विधानसभा सीट है ना, ये विधानसभा सीट Bhind जिले की ज्यादातर बीहड़ वाले एरिया को कवर करती है जो चंबल से लगा हुआ है। अटेर विधानसभा भी चंबल से लगी हुई है, थोड़ी दूरी पर वो अगर हम पैदल चलें तो 5 या 10 मिनट में चंबल नदी तक पहुंच जाते हैं। किशुपुरा गांव भी ठेठ बीहड़ों का गांव है, जिसके चारों तरफ बीहड़ है और उस इलाके का ये एक ऐसा मतदान केंद्र जहां आज मतदान हुआ। यहाँ की अगर सियासी समीकरण या सियासी गतिविधियों की बात करें जो कि अक्सर हमें देखने को मिलती है, ये सीट काफी हाई प्रोफाइल सीट रही है, पूरे मध्य प्रदेश में चर्चित सीट रही है। यहाँ पहले सत्यदेव कटारे जो पूर्व मंत्री थे मध्य प्रदेश सरकार में, बाद में वो congress के नेता प्रतिपक्ष बन गए, वो इस सीट पर चुनाव जीतते रहे। उसके बाद उनके निधन के बाद उनके बेटे हेमंत कटारे जो पहले विधायक भी रह चुके हैं, इस बार फिर से congress के प्रत्याशी के तौर पर वो मैदान में हैं। दूसरी ओर अरविंद भदौरिया मध्य प्रदेश सरकार में मंत्री हैं, वर्तमान के विधायक भी हैं, वो इस सीट पर BJP के प्रत्याशी हैं।
जी।
और तीसरे और प्रत्याशी हैं मुन्ना सिंह भदौरिया, वो भी पूर्व विधायक हैं, भारतीय जनता पार्टी से पहले एमएलए रहे हैं, इस बार वो समाजवादी पार्टी से मैदान में हैं। तो कहीं ना कहीं जो 3 प्रत्याशी हैं, इन 3 प्रत्याशियों के बीच ये मुकाबला बताया जा रहा था और यही एक वजह रही कि किशुपुरा गांव में जो बूथ कैप्चरिंग की शिकायत अरविंद भदौरिया ने की थी, उसके बाद ये re polling के आदेश जारी किए गए थे।
ठीक है। ठीक।
मैं बता दूं।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब आपसे जो बाकी डिटेल है।